हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि मैं आपको पिछली क्लास के अंदर हमने जो पढ़ा था, जो हमारे बेसिक टाइप्स थे, ठीक है, जो डिजीजेस के भाई किस किस तरीके की डिजीजेज होती है, वो हमने पिछली क्लास के अंदर डिस्कस कर लिया था। देखिए स्टूडेंट, आज की जो हमारी क्लास है, आज हम जो हमारी मेन क्रॉप्स है, ठीक है, उनका जो क्या है, मेन क्रॉप्स के जो मेन मेन डिजीजेज हैं, जहाँ से आपको एग्जाम के अंदर क्या होता है, क्वेश्चन अधिकतर पूछे जाते हैं, ठीक है। आज हम क्या करने वाले हैं, उन सभी को हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमारे एग्जामिनेशन के आधार पर और हमारे जितने भी मेन मेन जो भी हमारे इंपॉर्टेंट एग्जाम हैं, उन सभी के अंदर जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हम सिर्फ उन्हीं जो क्रॉप्स है उनके जो इंपॉर्टेंट डिजीजेज हैं, जो उनके प्लांट पैथोजन हैं, उनके सिम्टम्स हैं, वो सब हम क्या करने वाले हैं आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो हमारे साथ बने रहिए। आपको क्या करना है, जो भी हमारी यहाँ पे जो आपको पढ़ाया जा रहा है उसको आप अच्छे से नोट कीजिए, ठीक है, उसको वीडियो को हो सके तो बार बार देखिए, ठीक है, जिससे क्या होंगे आपके वहाँ कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर होंगे, ठीक है। हम चाहते हैं कि आपके जो पूरे कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो। अब देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको स्टार्ट करने जा रहा हूँ। हमारी जो फर्स्ट और मेन क्रॉप है वो है राइस। देखिए राइस जो है इंडिया की एक इंपॉर्टेंट क्रॉप है और राइस से आपके एग्जाम के अंदर कई सारे क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो राइस हमारी क्या है, एक इंपॉर्टेंट क्रॉप है और राइस के अंदर क्या है, कई सारे तरीके के, देखो अभी हम जब इंसेक्ट का पढ़ेंगे, जब एंटो पढ़ेंगे, तब भी हम देखेंगे कि राइस के अंदर बहुत सारे इंसेक्ट्स का अटैक आता है और जहां से एग्जाम के अंदर काफी सारे क्वेश्चन हमको एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद में क्या है कि हमारे जो राइस के अंदर जो डिजीजेज आती है, ठीक है, वो डिजीजेस कौन कौन से है, उनके कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है, बेसिक सिम्टम्स क्या है और कहाँ से एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो भी हम क्या करने वाले हैं यहाँ डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट जो है हमारी ब्लास्ट डिजीज, ठीक है। देखो भाई ब्लास्ट डिजीज जैसा कि आप सभी जानते हैं, इसको और क्या कहते हैं, रोटन नेक, ठीक है, रोटन नेक डिजीज भी इसको कहते हैं। अब देखो क्या है कि रोटन नेक का क्या मतलब होता है, रोटन नेक जो है इसका मतलब होता है कि जहां से प्लांट क्या है ग्रो करता है जमीन से। देखो ये ब्लास्ट डिजीज है, इसके भी अलग अलग टाइप्स होते हैं, ठीक है, ब्लास्ट डिजीज के अलग अलग टाइप्स होते हैं। वो टाइप्स कौन कौन से हैं, उनके अंदर से भी जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो कौन सा वाला है हमारे पास में, वो है पेरिकुलेरिया ओराइजी। भाई ये जो पेरिकुलेरिया ओराइजी है ये आपके एग्जाम के अंदर सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला पार्ट है, ठीक है। जब भी आपको राइस ब्लास्ट डिजीज का क्वेश्चन आएगा तो वो आपको कहाँ से पूछा जाएगा, वो पेरिकुलेरिया ओराइजी से ही पूछा जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए जो पेरिकुलेरिया ओराइजी है, अब देखो क्या है, most severe disease of rice, ठीक है। और इसका दूसरा नाम जो है उसको क्या कहते हैं भाई, रिचमैन्स डिजीज भी इसको कहा जाता है, ठीक है। तो आप आपको देखिए जो भी हाईलाइटेड पार्ट है उसको हम क्या करेंगे, ज्यादा अच्छे से फोकस करेंगे, क्योंकि यहीं से आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है।
एग्जाम में आपको कहां से पूछा जाएगा कि which disease is known as rich man's disease, ठीक है, rich man is disease is generally found in which type of crop. तो आपको इस तरीके से क्या है ये पूछ ले जाते हैं। आपको मेन देखो क्या क्या पूछते हैं, कॉजल ऑर्गेनिज्म का साइंटिफिक नेम पूछते हैं, या तो कॉजल ऑर्गेनिज्म देकर वो पूछेगा कि Pyricularia oryzae caused which disease in rice, कि भाई पेरिकुलेरिया ओराइजी से राइस के अंदर किस तरीके की डिजीज होती है, ठीक है। या फिर इस तरीके से पूछेगा what is the causal organism of rice blast disease, कि राइस ब्लास्ट डिजीज का कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन सा है, ठीक है। देखो इसके बाद फिर वो थोड़ा और आगे जाएगा तो फिर पूछेगा which disease is known as rich man's disease, ठीक है, कि निम्न में से रिच मैन्स डिजीज कौन सी है, ठीक है। अब देखो जो पिछली क्लास के अंदर हमने पढ़ा था कि जो पैथोजन होता है वो किस किस तरीके से स्प्रेड होता है, ठीक है, पैथोजन स्प्रेड किस किस तरीके से होता है, तो उसके अंदर हमारा पहला जो था वो था सीड बॉर्न था, ठीक है, एयरबोर्न था, सोइल बॉर्न था। अब देखिए स्टूडेंट्स ये जो डिजीज है ये किस टाइप की है, ये है एयरबोर्न टाइप की है, ठीक है। अब देखो मैंने आपको पिछली क्लास में बता दिया था कि उस वो जो पिछली क्लास थी उसमें जो रिलेटेड टर्म्स थी वहां उस टर्म से कई सारे आपको क्या होंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, क्योंकि वो सारे जो टर्म्स हैं वो आने वाली कई सारे डिजीजेज में बार बार रिपीट होंगे, ठीक है। तो उनको बार बार एक्सप्लेन करने से अच्छा हमने क्या किया था उसको पिछली क्लास में एक साथ डिस्कस कर लिया था, जिससे आपको ये पता रहे कि एक्चुअल में मीनिंग क्या होता है एयरबोर्न डिजीजेस का, कि भाई ऐसे डिजीजेज जो किससे स्प्रेड होती है, विंड की हेल्प से क्या होती है, स्प्रेड होती है, ठीक है। अब देखो airborne diseases conidia spread by wind. भाई देखो कोनिडिया क्या होता है ये मैं आपको पहले ही क्लास के अंदर बता चुका था। कोनिडिया क्या है, एक तरीके का असेक्सुअल स्पोर है। कोनिडिया क्या है, एक तरीके का एसेक्सुअल स्पोर है। ये सारी चीजें मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूं भाई, ठीक है। ये सारी चीजें मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूं। जब हमने फंजाई का जब रिप्रोडक्शन पढ़ा था तभी मैं आपको बता दिया था कि जो कोनिडिया है वो एक्चुअल में क्या है, एसेक्सुअल स्पोर है, ठीक है। अभी जो एसेक्सुअल स्पोर है किसके थ्रू ट्रांसमिट हो रहा है, अगर विंड के थ्रू ट्रांसमिट हो रहा है और वो क्या करेगा उस प्लांट के ऊपर कॉज सेकेंडरी इन्फेक्शन, ठीक है। अगर वो क्या करेगा उस प्लांट के ऊपर सेकेंडरी इन्फेक्शन, भाई सेकेंडरी इन्फेक्शन का क्या मतलब होता है कि जब कोई डिजीज का डेवलपमेंट जो है वो डायरेक्ट किसी पैथोजन की सेक्सुअल स्टेज से ना होकर के किसी उसके एसेक्सुअल स्टेज जैसे कि कोनिडिया हो गया या फिर कोई दूसरे जो स्पोर है या कोई प्रोपेगेटिव पार्ट है उसके थ्रू अगर डिजीज का डेवलपमेंट हो रहा है, it means वो क्या है, वो है सेकेंडरी टाइप का इन्फेक्शन होता है। उसको क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, उसको कहते हैं सेकेंडरी टाइप का इन्फेक्शन, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट ये है कि इसके सिम्टम्स किस तरीके के होते हैं, क्योंकि हमको एग्जाम के अंदर क्या है सिम्टम्स भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देखो इसमें क्या होता है, ब्राउन स्पिंडल आई बोट, ठीक है, मतलब इसके अंदर क्या होगा, जो लीव्स जो होंगी, पत्तियां जो होंगी, उन पत्ते के ऊपर कैसे होंगे, आई बोट, मतलब आंख के समान। देखिए कुछ कुछ इस तरीके के आपको क्या होंगे वहां पर, इस तरीके के आपको बोट के समान या आंख के तरह से दिखने वाले क्या होंगे वहां पे आपको लेसन्स नजर आएंगे। ठीक है, lesions on leaf and leaf sheath. भाई जो पत्ती है, पत्ते के ऊपर आपको इस तरीके के क्या होंगे, इस तरीके के आपको बोट शेप्ड क्या दिखाई देंगे, स्ट्रक्चर दिखाई देगी। तो ये जो है, ये आई शेप्ड या स्पिंडल शेप्ड जो लेसन है, यही क्या है, इसकी, इस डिजीज का सबसे मेन सिम्टम है। भाई देखो लेजन क्या होते हैं, लेजन जो होते हैं जो कभी कभी छाले जैसे हो जाते हैं हमारे हमारी बॉडी पर, उसी तरीके से जो प्लांट्स है, प्लांट्स के ऊपर भी फफोले फफोले लाइक स्ट्रक्चर हो जाती है। देन उसके बाद में जो स्ट्रक्चर बनते हैं उसको क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, उसको कहते हैं लेजन कहते हैं। ठीक है, एक क्लास के अंदर हम <clears throat> जितने भी प्लांट्स के अंदर इंपॉर्टेंट जो सिम्टम्स दिखाई देते हैं वो सिम्टम्स के भी हम क्या लेंगे, एक क्लास लेंगे जिसके अंदर हम क्या करेंगे, उन सभी सिम्टम्स को एक साथ डिफाइन करेंगे। ठीक है, तो अभी आप इतना सा देख लीजिए कि आई बोट शेप जो स्ट्रक्चर है वो किसमें बनती है, पेरिकुलेरिया ओराइजी में बनती है। ठीक है, अब देखो इसके बाद में क्या है, at the end of season rotten neck और कॉलर रोट सिम्टम्स अपीयर। देखिए भाई इस डिजीज का जो अटैक है ये मोस्ट ऑफ जो हार्वेस्टिंग की हार्वेस्टिंग के टाइम होने वाला इसका अटैक सबसे ज्यादा देखा जाता है। मतलब जब क्रॉप क्या होती है, हार्वेस्ट होने वाली होती है, तब क्या होता है, इसका अटैक हमको देखने के लिए मिलता है। इस वजह से इसको हम क्या कहते हैं, रोटन नेक कहते हैं। ठीक है, या इसको हमको इसमें कौन से तरीके के सिम्टम्स हमको दिखाई देते हैं भाई, इसमें दिखाई देते हैं कॉलर रोट सिम्टम्स। ठीक है, इसके बाद देखो the infected pedicels result in non production of seeds called blanking. भाई ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ब्लैंकिंग का क्या मतलब होता है, देखो ब्लैंकिंग का मतलब ये होता है कि जब डिजीज का अटैक क्या है, बहुत ज्यादा हो रहा है। ठीक है, डिजीज का अटैक बहुत ज्यादा हो रहा है, उस कंडीशन में क्या नहीं बनेंगे, उस पर्टिकुलर ईयर पर क्या नहीं बनेंगे, ग्रेन्स का फॉर्मेशन नहीं होगा। ठीक है, वो ग्रेन्स खाली रह जाएंगे। ठीक है, उसके अंदर क्या नहीं बनेगा, ग्रेन्स का फॉर्मेशन नहीं होगा, वो ईयर क्या रह जाएगी, एकदम खाली रह जाएगी। तो उस टेक्निकल टर्म को डिफाइन करने के लिए हम उसको क्या कह देते हैं, उसको हम बोल देते हैं ब्लैंकिंग। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, उसको कहते हैं ब्लैंकिंग। तो आपको देखो ये जो राइस की इंपॉर्टेंट डिजीज है, इसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट पार्ट है, कौन सी है ये, Blast of Rice. ठीक है, पेरिकुलेरिया ओराइजी, उसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आपके एग्जाम के अंदर पूछी जाती है, वो हम सबके सब क्या कर रहे हैं यहाँ पर, उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं, यहाँ पर उसको डिफाइन कर रहे हैं। ठीक है, अब आगे चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं।
पिरिकुलेरिया ओराइजी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें और है जो हम देखेंगे। देखो इसमें क्या होता है, the mycelium is hyaline to olivaceous and septate. देखिए ये हाइलिन और माइस, देखिए माइसीलियम मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुका था कि माइसीलियम क्या है, एक तरीके की स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो मैं आपको स्टार्टिंग में सब कुछ एक्सप्लेन कर चुका था। अब देखो इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये है, conidia are produced in clusters और लॉन्ग सेप्टेट ओलिवेशियस और कोनिडियोफोर्स। यहां से आपको एग्जाम के अंदर कई, कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि भाई इसके जो कोनिडिया होते हैं वो किस तरीके के होते हैं, ठीक है। और कोनिडिया की शेप जो है वो बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछ ली जा चुकी है भाई, इस वजह से हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा हाईलाइट मैंने किया है। Conidia are pyriform to ellipsoid, ठीक है, इसके जो कोनिडिया की शेप जो है वो किस तरीके की होती है भाई, पायरीफॉर्म से एलिपोसिड तरीके हो सकता है, ठीक है। तो आपको ये जो है इसको आपको ध्यान में रखना है। कई बार एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो डायरेक्ट यही पूछा जाता है कि what is the shape of the conidia of causal organism Pyricularia oryzae, ठीक है। पिरिकुलेरिया ओराइजी जो है उसका कॉजल ऑर्गेनिज्म जो है, ठीक है, उसकी शेप किस तरीके की होती है, ये भी आपको क्या होता है कई बार एग्जाम के अंदर पूछ लिया जाता है, ठीक है। उसके बाद में देखो क्या है, Conidia are hyaline to pale olive green. भाई देखिए हाइलिन का क्या मतलब होता है, हाइलिन क्या है, एक तरीके की ट्रांस सेमी ट्रांसपेरेंट या ट्रांसपेरेंट टाइप के हम क्या मान सकते हैं, टिश्यू मान सकते हैं या स्ट्रक्चर मान सकते हैं, जो किसका पार्ट है, माइसीलियम का पार्ट है, ठीक है, जो किसका पार्ट है, माइसीलियम का है। तो भाई कोनिडिया जो होते हैं वो हाइलिन से hyaline to pale olive green, ये इसका कलर बताया हुआ है, कितने इसमें कितने आ, किस कलर का होता है और उसमें कितने सेल्स होते हैं, थ्री सेल्स पर कोनिडिया, ठीक है। अब देखो मैंने आपको पिछली ही क्लास में जब हम रिप्रोडक्शन शुरुआत में जब हमने स्टार्ट किया था तब मैंने आपको दो बातें बताई थी। पहली बात तो यह है कि जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर जो स्टेप जो होती है, ठीक है, उस, उसकी जो स्टेज जो होती है उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं इम्परफेक्ट स्टेज, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर जो स्टेज होती है उसे एसेक्सुअल या इम्परफेक्ट स्टेज कहा जाता है, जबकि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा उसके अंदर जो स्टेज होगी वो कैसी होगी, परफेक्ट स्टेज होगी। तो देखिए भाई इस फंजाई की जो परफेक्ट स्टेज है वो कौन सी है, मैग्नोपार्थे ग्रेसिया। ये आपके एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, ठीक है। एम ग्रेसिया आपको करके दिया जाएगा या मैग्नोपार्थे ग्रेसिया करके आपको एग्जाम के अंदर दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि what is the which one is the sexual stage और perfect stage of Pyricularia oryzae, कि पिरिकुलेरिया ओराइजी की परफेक्ट स्टेज कौन सी है, तो वो है भाई मैग्नोपार्थे ग्रेसिया, ठीक है।
इसके बाद में देखो क्या होगा, the ascospore are hyaline fusiform और फोर सेल्ड। ठीक है, इसमें जो एस्कोस्पोर बनता है वो कैसा होता है, चार सेल की स्ट्रक्चर होती है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स यहाँ पर इसके अंदर जो है इस पैथोजन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, जिसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो एक तो ये है, ठीक है, जिसके अंदर क्या है, हमको ये पूछता है कि उस पर्टिकुलर फंजाई की सेक्सुअल स्टेज का क्या नाम है और सेक्सुअल स्टेज का क्या नाम है। ठीक है, तो जब भी अगर आपको क्वेश्चन पूछेगा कि what is the perfect stage of rice blast disease, जब भी आपको इस तरीके से क्वेश्चन पूछे कि राइस ब्लास्ट डिजीज की परफेक्ट स्टेज कौन सी है, तो आप आंसर में क्या लगाओगे भाई, मैग्नोपार्थे ग्रेसिया करके आप इसको ही सेलेक्ट करोगे। हो सकता है वहां पर आपको पहला ही ऑप्शन पेरिकुलेरिया ओराइजी दिया हो, लेकिन भाई मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूं कि जो पेरिकुलेरिया ओराइजी है, पेरिकुलेरिया जो ओराइजी है ये कैसा है, इम्परफेक्ट स्टेज है। ये कैसी भाई, इम्परफेक्ट स्टेज है। इम्परफेक्ट स्टेज का क्या मतलब है, ये एसेक्सुअल, एसेक्सुअल स्टेज है ये। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए पेरिकुलेरिया ओराइजी तो किस तरीके की स्टेज है भाई, इम्परफेक्ट स्टेज है। ठीक है, लेकिन इसी की परफेक्ट स्टेज की हम बात करेंगे तो वो कौन सा होगा, वो कौन सा होगा स्टूडेंट्स, वो होगा मैग्नोपार्थे ग्रेसिया। ठीक है, ये कौन सा स्टेज होगा, मैग्नोपार्थे ग्रेसिया। ये कैसे इसकी सेक्सुअल स्टेज, और सेक्सुअल स्टेज को ही क्या कहते हैं हम, परफेक्ट स्टेज कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, आई बात यहाँ तक समझ में। अब देखिए इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें ये बताना चाहता हूँ कि राइस ब्लास्ट डिजीज है, ये अपीयरेंस के बेसिस पर कई तरह की हो सकती है, जैसे कि लीफ ब्लास्ट, पहला जो है वो कौन सा है, लीफ ब्लास्ट। अब देखिए स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो आपको यहाँ पर स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रही है, ठीक है, ये जो आपको स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रही है ये कैसी है, आई शेप्ड है। ठीक है, आई शेप्ड है या फिर हम मान के चले कैसी है, बोट शेप्ड है। ठीक है, या तो आंख के तरीके की दिखाई देगी है या फिर ये नाव के तरीके दिखाई देगी। तो ये जो स्ट्रक्चर जब बनती है वो स्ट्रक्चर किसमें बनती है भाई, ब्लास्ट disease of rice के अंदर बनती है। और ये अपीयरेंस के बेसिस के ऊपर और प्लांट पार्ट के बेसिस पर कई तरीके की हो सकती है। अगर ये डिजीज का अटैक अगर लीफ पर अगर दिखाई देता है तो ये कौन सा हो जाएगा, लीफ ब्लास्ट हो जाएगा। अगर नोड्स के ऊपर दिखाई देता है इस डिजीज का अटैक तो वो कौन सा हो जाएगा भाई, नोड ब्लास्ट हो जाएगा। देन कॉलर ब्लास्ट, और फिर क्या है, पैनिकल ब्लास्ट। ठीक है, तो हमारे जो इंपॉर्टेंट है वो कौन सी हमारे पास में कॉलर ब्लास्ट वाली है, क्योंकि भाई देखो यहाँ से जो ईयर वाला पार्ट है, इससे प्लांट का ईयर वाला जो पार्ट होता है वो सबसे ज्यादा इन्फेक्टेड होता है, जिसकी वजह से क्या होगा कि इसके अंदर जो सीड फॉर्मेशन होगा वो फिर नहीं होगा, सीड नहीं बनेगा इसमें। ठीक है, और यही कंडीशन क्या कहलाएगी फिर, ब्लैंकिंग।
ठीक है, यही कंडीशन क्या कहलाती है भाई, ब्लैंकिंग कंडीशन कहलाती है। तो आपको ये क्या करना है, ध्यान रखनी है सारी चीजें, ठीक है, कि इस डिजीज का अटैक कहाँ आता है। इसके बाद देखो फिर पेनिकल ब्लास्ट भी है, पेनिकल पर भी इसका क्या होता है, अटैक दिखाई देता है। ये जो अलग अलग कंडीशन है ये एनवायरमेंटल के फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। अगर एनवायरमेंटल फैक्टर क्या होगा, इस डिजीज के लिए सूटेबल होगा, तो फिर क्या होगा, इस डिजीज का जो अटैक है वो पूरे प्लांट के ऊपर भी अलग अलग पार्ट्स पर दिखाई दे सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ तक आई बात समझ में आपको। चलिए आगे चलते हैं, हमारी नेक्स्ट डिजीज जो है, देखो उससे पहले हम क्या करेंगे, इसका थोड़ा सा मैनेजमेंट देख लेते हैं। मैनेजमेंट किस तरीके से कर सकते हैं, देखो सीड ट्रीटमेंट करना चाहिए किससे, थायरम 2.5 ग्राम पर किलोग्राम सीड के हिसाब से, ठीक है। हालांकि हम क्या करेंगे, जो मैनेजमेंट वाला पार्ट है इसको अलग क्लास के अंदर करेंगे, जहां हम सभी डिजीज का जो मैनेजमेंट वाला पार्ट है उसको एक साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन जो भी है पर्टिकुलर डिजीज का अगर हमको कोई मैनेजमेंट का पार्ट दिया हो तो उसको भी हम साथ साथ यहीं डिस्कस करते हुए चलेंगे, ठीक है। एक तो देखो हम क्या कर सकते हैं, सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं। भाई सीड ट्रीटमेंट हम किससे करेंगे, थायरम क्या है, फंजीसाइड है, ठीक है। भाई फंजाई को मारने के लिए जो केमिकल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, आ, उनको हम क्या कहते हैं, उनको बोलते हैं फंजीसाइड बोलते हैं। और जो थायरम जो है ये कैसा है, ये भी एक तरीके का फंजीसाइड ही है, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो सीड ट्रीटमेंट जब काम में लेते हैं तब कितनी क्वांटिटी काम में लेते हैं हम, जनरली 2.5 टू 3 ग्राम। कितनी क्वांटिटी काम में लेते हैं इंसेक्टिसाइड सॉरी फंजीसाइड की, 2.5 टू 3 ग्राम काम में लेते हैं, कितने पर, पर किलोग्राम सीड के हिसाब से, ठीक है। इसके बाद में देखो हम क्या कर सकते हैं, स्प्रे भी कर सकते हैं मैंकोजेब एट the rate 0.3% का। कौन सी स्टैंड मतलब स्टेज पर जब स्टैंडिंग क्रॉप होती है तब हमको क्या करना चाहिए, इसका स्प्रे भी हम इसका कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए इसके बाद में जो है नेक्स्ट हमारा फिर है बैक्टीरियल ब्लाइट। देखिए बैक्टीरियल ब्लाइट भी राइस की एक इंपॉर्टेंट डिजीज है, यहाँ से भी आपको कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। देखो बैक्टीरियल ब्लाइट या bacterial leaf blight of rice, जिसको किस नाम से जाना जाता है, बी एल बी के नाम से भी जाना जाता है। और इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है भाई, जेंथोमोनास ओराइजी। ये क्या है, जेंथोमोनास ओराइजी है। और इस जेंथोमोनास ओराइजी क्या है, एक तरीके का भाई बैक्टीरिया है। जेंथोमोनास ओराइजी क्या है, एक तरीके का बैक्टीरिया है। और इस बैक्टीरिया की वजह से राइस में जो डिजीज होती है वो कौन सी डिजीज होती है भाई, वो होती है आपके पास में बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट डिजीज होती है, ठीक है। सिम्टम्स क्या है इसके, Initially blighting start from the tip of leaves to the base. अब देखो क्या होता है, ब्लाइट के जो सिम्टम्स होते हैं ना वो कहाँ से शुरू होते हैं, वो बिल्कुल लीफ के टिप से स्टार्ट होकर के उसके बेस तक आते हैं, ठीक है। मतलब ये नीचे से ऊपर की तरफ नहीं होता, ऊपर से नीचे की तरफ इस डिजीज के हमको प्लांट्स के ऊपर क्या दिखाई देंगे, सिम्टम्स दिखाई देंगे, ठीक है। अब देखो जहां पर भी बैक्टीरियल डिजीज आ जाती है, एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट डिजीज ये है कि जहां पर भी बैक्टीरियल डिजीज आएगी तो वहां पर क्या होगा, हमेशा ऊज सीक्रेशन होगा। या आप लिख लीजिए या इसको आप कुछ भी है वो आप देखना, जब भी आपको बैक्टीरियल डिजीज आएगी तो वहां पर हमेशा क्या होगा भाई, जो एक लिक्विड लाइक स्ट्रक्चर जो है वो प्लांट से क्या होती है, सीक्रेट होती है, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं ऊज। क्या कहा जाता है स्टूडेंट्स को, कहा जाता है ऊज। अभी ऊज क्या होता है, appears on the surface of lesions. भाई जहां पर इस डिजीज के क्या हो रहा है, अटैक वाले सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, वहां पर क्या होगा, इस डिजीज का हमको लिक्विड लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देगी। वो जो लिक्विड लाइक स्ट्रक्चर है स्टूडेंट्स, वो एक्चुअल में क्या होती है, हनीड्यू लाइक स्ट्रक्चर होती है, उसको हम क्या कहते हैं, बैक्टीरियल ऊज कहते हैं। और सभी बैक्टीरियल डिजीजेस के अंदर इस तरीके का सीक्रेशन देखा जाता है। ये क्या है, बैक्टीरियल डिजीजेस का एक खास इंपॉर्टेंट सिम्टम्स है, जो बैक्टीरियल डिजीजेस को क्या करने के काम में आता है, आइडेंटिफाई करने के काम में आता है, ठीक है। लेटर क्रिसेक, भाई ये क्या है, क्रिसेक है ये। Seedling wilt occurs plant wither and dry up. भाई देखो जैसे जैसे इस डिजीज का अटैक बढ़ता है तो सीडलिंग, भाई इस डिजीज का अटैक जो है वो स्टार्टिंग के अंदर ही हमको ज्यादा दिखाई देता है, ठीक है। जब प्लांट कैसा होता है, सीडलिंग स्टेज में होता है, उस कंडीशन में क्या होता है कि हमको इस डिजीज का अटैक दिखाई देता है। Occurs plant withers and dry up. इसके अंदर क्या होगा कि प्लांट क्या है, धीरे धीरे सूखना स्टार्ट हो जाएगा और बिल्कुल क्या हो जाएगा, खत्म हो जाता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि इस डिजीज का अटैक किस तरीके से आता है। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारे पास में क्या है, बैक्टीरियल डिजीज है, ठीक है। बैक्टीरियल डिजीज को कंट्रोल करने के लिए क्या होता है, किस तरीके के केमिकल काम में लिए जाते हैं। देखो जो बैक्टीरियल डिजीज को कंट्रोल करने के लिए जो केमिकल काम में लिए जाएंगे उनको जनरली क्या कहते हैं, एंटीबायोटिक होते हैं वो सारे के सारे, ठीक है। वो जनरली कौन से होते हैं, एंटीबायोटिक। अगर यहाँ पे कोई फंगस होता और फंगस को कंट्रोल करने के लिए जो हम केमिकल काम में लेते हैं उनको हम कहते हैं फंजीसाइड्स, ठीक है। तो आपको कई बार ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि which chemicals are used to control the bacterial diseases, ठीक है। तो वहां पर हो सकता है आपको ऑप्शन के अंदर इंसेक्टिसाइड, फंजीसाइड या हर्बिसाइड या एंटीबायोटिक्स इस तरह के ऑप्शन में दें, ठीक है। तो आपको क्या चूज करना है, वहां पर आपके आएगा एंटीबायोटिक्स आएंगे। तो देखो सीड ट्रीटमेंट हमको किसके साथ करना चाहिए भाई, स्ट्रेप्टोसाइक्लिन।
स्ट्रेप्टोसाइक्लिन कितना 0.015% के साथ में हमको क्या करना चाहिए, सीड ट्रीटमेंट करना चाहिए, ठीक है। और देखो इसके बाद में हम क्या कर सकते हैं, three to four spray of Agrimycin, ठीक है, plus 500 gram copper oxychloride with 500 litre water per hectare. भाई देखिए इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, एग्रीमाइसिन और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का भी हम क्या कर सकते हैं, स्प्रे कर सकते हैं, ठीक है। और किसका हम स्प्रे कर सकते हैं, बैक्टीरियोमाइसिन का कितना 25 ग्राम पर हेक्टेयर के हिसाब से हम इसका स्प्रे कर सकते हैं। तो देखिए ये तो क्या थे कि जो बैक्टीरियल डिजीज है हमारे पास में, जो राइस की एक इंपॉर्टेंट डिजीज है, उसके सिम्टम्स और मैनेजमेंट का पार्ट है, ठीक है। इस मैनेजमेंट में से आपको कई बार हो सकता है कि बैक्टीरियल ब्लाइट का डायरेक्ट क्वेश्चन ना दे करके उसके मैनेजमेंट से क्वेश्चन दे, और मैनेजमेंट से क्वेश्चन देने के बाद में आपसे पूछे कि which chemicals are use for the control of bacterial diseases of rice या bacterial leaf blight of rice, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ तक आया आप सभी को समझ में। इसके बाद जो नेक्स्ट है हमारा, देखिए ये क्या है, जो लीफ है उसकी स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब देखो आपको यहाँ पर ये छोटे छोटे ड्रॉप लाइक जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ड्रॉप लाइक जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहे हैं, ये एक्चुअल में क्या है स्टूडेंट्स, ये ऊज है, ठीक है। इस तरीके का जो सीक्रेशन है उसी को क्या कहा जाता है, ऊज कहा जाता है। इसी को हम क्या कहते हैं, ऊज कहते हैं। ऊज जो है ये किसका इंपॉर्टेंट सिम्टम है, ये है बैक्टीरियल डिजीज। भाई जहां पर भी बैक्टीरिया का अटैक होगा वहां पर कौन से सिम्टम्स हमको नजर आएंगे, हमेशा ऊज सिम्टम नजर आएंगे। और ये भी आपको क्या है कि एग्जाम के अंदर कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। एग्जाम के अंदर इस, इस तरीके से पूछ लिया जाएगा कि वाटरी और honey dew like structure caused by which pathogens, ठीक है, और साइंटिफिकली नॉन एज। तो देखो ये पैथोजन तो कौन से होंगे, बैक्टीरियल पैथोजन होंगे जितने भी, वो सारे के सारे ऊज सीक्रेशन करते हैं। देन उसके बाद में ये क्या होता है, बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो सीक्रेशन है हनी ड्यू लाइक स्ट्रक्चर जो आपको यहाँ नजर आ रही है, वाटरी ड्रॉप्स आपको नजर आ रहे हैं, ये एक्चुअल में क्या है, टेक्निकल टर्म इसके लिए हम क्या कहते हैं, ऊज काम में लेते हैं। और ये जो ऊज है, ठीक है, ये ऊज है बैक्टीरियल डिजीज के अंदर देखने के लिए मिलती है, जैसा कि राइस की लीफ के ऊपर आप इसका सिम्टम देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट जो डिजीज है ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और हम मान के चले कि ये थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये थोड़ा सा क्या है, हिस्ट्री के अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। प्लांट पैथोलॉजी की जो इंडियन हिस्ट्री है, प्लांट पैथोलॉजी की इंडियन हिस्ट्री के अंदर क्या करती है, ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अभी देखिए भाई, इंपॉर्टेंट रोल किस तरीके से प्ले करती है, कहने का मतलब ये है कि ये ब्राउन ब्राउन लीफ स्पॉट जो डिजीज है, ठीक है, ब्राउन लीफ स्पॉट जो डिजीज है, इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है? देखिए स्टूडेंट्स, इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी। क्या है इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है? हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी है, ठीक है। अब ये किसके लिए इंपॉर्टेंट है, क्यों इसको इसकी इतनी इंपॉर्टेंस है प्लांट पैथोलॉजी के अंदर इंडियन हिस्ट्री में, वो इसलिए है क्योंकि भाई उस टाइम ड्यूरिंग 1943, 1943 के समय, ठीक है, क्या हुआ था, जो आ, बंगाल है, बंगाल के अंदर क्या हुआ था, इस डिजीज का अटैक आया था। देखिए 1943 के समय क्या था कि जो बंगाल के जो अधिकतर जनसंख्या है, ठीक है, most of the population of Bengal during 1943 was dependent on the particular staple food like is rice, ठीक है। मतलब क्या था, उस समय की जो अधिकतर जनसंख्या थी वो किस पर ही डिपेंडेंट थी भाई, वो राइस के ऊपर डिपेंडेंट थी। अब राइस पर डिपेंड होने की वजह से क्या हुआ कि उस समय इस डिजीज की वजह से, इस बीमारी की वजह से क्या हो गया कि पूरी की पूरी राइस की फसल थी वो क्या हो चुकी थी, तबाह हो चुकी थी। और उस समय बंगाल के लोगों के पास में खाने का कोई दूसरा जरिया था नहीं, ठीक है। इस वजह से क्या हुआ कि वहां पर अकाल की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। कब हुई थी? 1943 के अंदर। यह भी आपको कई बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। और किसकी वजह से हुई थी भाई? हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी की वजह से भी इसको आपको एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। और क्यों हुई थी भाई? क्योंकि ये इसके आ, राइस की जो राइस के अंदर क्या हुआ था, हैवी इन्फेस्टेशन आया था, फर्स्ट टाइम इस डिजीज का अटैक देखा गया था, जिसकी वजह से क्या नहीं थी, प्रॉपर इसके मैनेजमेंट की जानकारी ना होने की वजह से एक बहुत बड़े एरिया के अंदर क्या हुआ, पूरी की पूरी क्रॉप जो थी राइस की वो डिस्ट्रॉयड हो चुकी थी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट रीजन है किसका, ब्राउन लीफ स्पॉट है बंगाल फेमिना, ठीक है। बंगाल फेमिना के नाम से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि which disease is which disease was responsible for the great Bengal famine during 1943, ठीक है। या फिर इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि what is the causal organism of brown leaf spot, या फिर क्वेश्चन इस तरीके से ही पूछा जा, जा सकता है कि which disease is caused by Helminthosporium oryzae, या हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी के द्वारा किस तरीके की बीमारी को फैलाया जाता है, या राइस के अंदर हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी की वजह से कौन सी बीमारी होती है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ तक देखो आपको जो इम्पोर्टेंट इस डिजीज से रिलेटेड जो पार्ट था वो हमने देखा है। इसके बाद में देखो हम देखेंगे सिम्टम्स किस तरीके के नजर आते हैं इसमें, ठीक है। सिम्टम्स देखो, जैसा कि इसके नाम से पता चल रहा है कि लीफ के ऊपर किस तरीके के स्पॉट्स बनेंगे भाई, भूरे रंग के स्पॉट्स बन जाते हैं, ठीक है। लीफ के ऊपर किस तरीके के स्पॉट्स बनने बन जाएंगे, भूरे रंग के स्पॉट्स बनेंगे। अब देखो होगा क्या, सिम्टम्स, हम सिम्टम्स की अगर हम बात करें, many dark brown spots on upper surface of the leaves.
ठीक है, इसमें क्या होगा, जो लीफ की अपर सरफेस है उस लीफ की अपर सरफेस पे क्या हो जाएंगे, ब्राउन कलर के कई सारे छोटे छोटे स्पॉट्स बन जाते हैं। ठीक है, और अगर सीवियर इन्फेस्टेशन है, अगर डिजीज का अटैक बहुत ज़्यादा है तो क्या होगा, वो पर्टिकुलर प्लांट जो है धीरे धीरे ड्राई अप हो जाएगा, सूख जाएगा। ठीक है, तो स्टूडेंट्स देखिए इसके बाद में क्या है, this disease is severe on potash deficiency soil. भाई ये भी एक आपको इम्पोर्टेंट बात है, जहां पर जिन एरियाज में क्या होगा, पोटेशियम की डेफिशिएंसी होती है, वहां पर इस डिजीज का जो अटैक होता है वो ज़्यादा आता है। ठीक है, अब ये इस तरीके से क्यों है, यहाँ क्यों लिखा हुआ है कि भाई पोटेशियम डेफिशिएंसी सोइल के अंदर इसका अटैक ज़्यादा आता है, तो देखो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ। जो पोटाश है, ठीक है, जो पोटेशियम है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसमें, डिजीज रेजिस्टेंस में। ये किसमें रोल, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है भाई, डिजीज रेजिस्टेंस के अंदर। ठीक है, ये क्या कर, ये क्या प्रोवाइड करवाता है, डिजीजेस के अगेंस्ट रेजिस्टेंट प्रोवाइड करवाता है। ठीक है, तो जहां पर भी क्या होगा कि पोटेशियम की डेफिशिएंसी होगी उन एरियाज के अंदर क्या होगा, इस डिजीज का डेवलपमेंट ज्यादा होगा। डिजीज का डेवलपमेंट ज्यादा होगा तो फिर क्या होगा, उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर उस क्रॉप की, उस क्रॉप पर उस डिजीज का अटैक जो होगा बहुत हमको ज्यादा देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, इसके बाद देखो ये है, इसके बाद हमारा मेन इंपॉर्टेंट है खैरा डिजीज। देखिए भाई खैरा डिजीज जो है एग्जामिनर का सबसे पसंदीदा क्वेश्चन है और हर साल आए दर साल ये किसी न किसी एग्जाम के अंदर कंटिन्यूअसली पूछा ही जाता है। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूँ कि जो खैरा डिजीज है ये किस तरीके की डिजीज है, एक तरीके की एबायोटिक। ये किस तरीके की डिजीज है भाई, एबायोटिक डिजीज है। खैरा डिजीज कैसी है, एबायोटिक डिजीज है। एबायोटिक डिजीज का क्या मतलब होता है कि ये किसी पैथोजन के द्वारा नहीं होती या इसके अंदर कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या नहीं है, रेस्पॉन्सिबल नहीं है। ये क्या होता है, न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी की वजह से होने वाली एक तरीके की डिजीज है। इस वजह से कि हमने क्या कहा है, ये एबायोटिक डिजीज है। ठीक है, अब खैरा डिजीज जो है वो किसकी वजह से होती है भाई, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बहुत अच्छे से आपने इसको पढ़ा है। खैरा डिजीज जहां आएगा वहां कौन सी न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी होगी भाई, जिंक की डेफिशिएंसी होगी। ठीक है, जिंक की डेफिशिएंसी होगी, जिंक की कमी के कारण कौन सी डिजीज हो जाती है भाई, खैरा डिजीज हो जाती है। ठीक है, ये आप सभी जानते हैं जिंक की डेफिशिएंसी की वजह से राइस में किस तरीके की डिजीज होती है भाई, खैरा डिजीज राइस के अंदर देखने के लिए मिलती है। फिर इसके बाद में देखो Usually in nursery और yellow patches at the leaf base on the both side of midrib. देखो इस डिजीज का अटैक जो होता है वो हमको कहाँ दिखाई देता है, स्टार्टिंग के जो फेज है सीडलिंग के अंदर ही हमको इस इस तरीके के जो डिजीज के अटैक दिखाई देने लग जाते हैं। कौन सी स्टेज में, सीडलिंग स्टेज के अंदर ही, ठीक है। सीडलिंग स्टेज जो है, जब हम क्या लगाते हैं, राइस को नर्सरी के अंदर ग्रो करते हैं फील्ड में ट्रांसप्लांट करने के लिए, ठीक है, तो उस उस समय क्या होता है, इस डिजीज का हमको अटैक दिखाई देने लगता है, ठीक है। तो क्या हो जाता है, जिंक की डेफिशिएंसी अगर रहेगी तो आ, जो लीव्स है उसके ऊपर क्या बन जाएंगे, पीले कलर के धब्बे बन जाते हैं, ठीक है, येलो पैचेस बन जाते हैं दोनों तरफ, अपर अपर सरफेस पर भी और लोअर सरफेस पे भी क्या हो जाते हैं, इसके हमको क्या दिखाई देते हैं, सिम्टम्स दिखाई देते हैं। अब इसका जो मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट हम किस तरीके से कर सकते हैं भाई, spray of five kilogram Z N S O four per hectare zinc sulphate का हम क्या कर सकते हैं, स्प्रे कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, इस डिजीज को कंट्रोल किया जा सकता है। कई बार एग्जाम के अंदर आपको पूछा भी जा सकता है कि how to control the Khaira disease of rice, फिर राइस की खैरा डिजीज को किस तरीके से कंट्रोल किया जाना चाहिए या किस तरीके से कंट्रोल किया जाता है या किसकी सहायता से कंट्रोल किया जाता है। देखिए स्टूडेंट्स, ये है आ, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं किसके लिए, राइस ब्लास्ट डिजीज के लिए, सॉरी ब्राउन स्पॉट ऑफ जो राइस है उसके लिए है। तो देखो हेलमिंथोस्पोरियम तो क्या हो जाएगा, इसका साइंटिफिक नेम हो जाएगा। और देखिए स्टूडेंट्स ड्रेसक्लेरा बाइपोलरिस, ठीक है, ड्रेसक्लेरा ओराइजी या फिर जो बाइपोलरिस ओराइजी है, देखो ये इसकी कैसी है, ये सारी की सारी इम्परफेक्ट स्टेज है। ये कौन सी है, ये इसकी है इम्परफेक्ट स्टेज, ठीक है। जबकि इसकी जो सेक्सुअल स्टेज है भाई वो कौन सी है, कॉक्लियोबोलस स्पीशीज, ठीक है, ये कैसी इसकी सेक्सुअल स्टेज है। अब देखो इसके जो सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि आपको नाम से पता चल रहा था, ब्राउन लीफ स्टेज जो है, ब्राउन लीफ स्पॉट जो है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पत्तियां हैं, इन पत्तियों के ऊपर छोटे छोटे ब्राउन कलर के स्पॉट्स आपको नजर आ रहे हैं, ठीक। इसके इसका जो अटैक है वो लीव्स के साथ साथ में जो ग्लूम्स जो होते हैं, ठीक है, जहां पर ग्रेन डेवलपमेंट हो रहा होता है, उन डेवलपिंग ग्रेन्स के ऊपर भी आपको देखो ये ब्राउन कलर के लेसन्स आपको नजर आ रहे होंगे, ब्राउन कलर के आपको स्पॉट नजर आ रहे होंगे। इसी इन्हीं स्पॉट्स की वजह से क्या होता है, इस डिजीज को क्या नाम दिया गया है भाई, ब्राउन स्पॉट, ठीक है, ब्राउन स्पॉट ऑफ राइस का इसको नाम दिया गया है, ठीक है। आई बात यहाँ पर समझ में, जैसा कि जो आपने सिम्टम्स में पढ़ा था वो एक्चुअल में किस तरीके के दिखाई देते हैं रियल क्रॉप के अंदर, वो आप इस तरीके से देख सकते हैं कि लीव्स और डेवलपिंग ग्रेन्स पर दोनों पर ही क्या होगा, इसका अटैक हमको दिखाई देता है, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट्स आगे चलते हैं।
फिर है बकाने डिजीज। भाई बकाने डिजीज मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो बकाने डिजीज है ये भी क्या है एक तरीके की, भाई बकाने डिजीज भी क्या है एक तरीके की एबायोटिक डिजीज है, एबायोटिक डिजीज है ये भी। एबायोटिक डिजीज का मतलब क्या होता है कि आ, ये किसकी सॉरी ये बायोटिक डिजीज है, इसके अंदर देखो क्या होता है, हार्मोनल इफेक्ट आता है। इस डिजीज में पैथोजन का किस तरीके का इफेक्ट आएगा, हार्मोनल इफेक्ट आएगा। वो देखो किस तरीके से होता है, इसको हम किस नाम से जानते हैं भाई, फुट रोट और बकाने डिजीज, जो किसकी वजह से होता है, जिब्रेलिन फ्यूज जिब्रेलिया फ्यूजिकोराई। जिब्रेलिया फ्यूजिकोराई देखिए स्टूडेंट्स एक, एक, एक तरह क्या है, ये भी फंगस है। जिब्रेलिया फ्यूजिकोराई क्या है, एक तरीके की फंगस है। <coughs> फर्स्ट टाइम किसने आइसोलेट किया था इसको, जापान के साइंटिस्ट थे <coughs> कुरुआसोवा, ठीक है। कुरुआसोवा ने सबसे पहले क्या किया था, इसको आइसोलेट किया था। अब देखिए स्टूडेंट्स इसमें होता क्या है, the disease is also known as foolish seedling seedling disease या फोलिश सीडलिंग डिजीज के नाम से भी इस बीमारी को जाना जाता है। देखिए स्टूडेंट्स एक्चुअल में होता क्या है इस डिजीज के अंदर, जिब्रेलिया फ्यूजिकोराई जो डिजीज कॉजल ऑर्गेनिज्म है, ये क्या करता है प्लांट के अंदर जिब्रेलिन हार्मोन जो है, जिब्रेलिन हार्मोन जो है उसकी कंसंट्रेशन को बढ़ा देता है। किसकी कंसंट्रेशन को बढ़ा देगा, जिब्रेलिन हार्मोन की कंसंट्रेशन को बढ़ा देगा, जिससे क्या होते हैं प्लांट कैसे होते हैं, टॉल हो जाते हैं, लंबे हो जाते हैं, ठीक है। जिससे क्या हो जाएंगे, प्लांट लंबे हो जाते हैं। और जो क्या होगा, इस डिजीज से इन्फेक्टेड जो सीडलिंग्स है वो क्या होगी, कंपैरिजन के अंदर बाकी हेल्दी प्लांट्स के कंपैरिजन में क्या होंगी, वो ज्यादा लंबी दिखाई देती है। इस वजह से इस डिजीज को क्या कहा जाता है भाई, फोलिश सीडलिंग डिजीज भी इसको कहा जाता है, ठीक है। तो हो सकता है आपको एग्जाम के अंदर कई बार क्वेश्चन पूछ रहे जाए कि what is the causal organism of Bakane disease, या फिर which disease is caused by Gibberella fujikuroi in rice, ठीक है, या फिर इसका which disease is known as foolish seedling of rice disease, ठीक है, कि राइस का जो फोलिश सीडलिंग डिजीज है वो किस नाम से जानी जाती है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ से आपको क्या है एग्जाम के अंदर क्वेश्चन जरूर पूछ लिया जाएगा, या यहाँ से आपके एग्जाम के अंदर कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है, ठीक है। इसके बाद में देखो पान सुख। पान सुख का क्या मतलब होता है भाई, इसके अंदर जो ड्राई लीव्स है वो कैसे होती है, ड्राई हो जाती है। और ये क्या है, एक तरीके का फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है या फिजियोलॉजिकल डिजीज है, यानी कि एनवायरमेंटल कंडीशंस की वजह से होने वाली एक डिजीज है। इसका मैनेजमेंट किस तरीके से करते हैं, drain excess water, apply ammonium sulphate at the rate fifteen to twenty kilogram per hectare, ठीक है, पंद्रह से बीस किलोग्राम हम क्या करेंगे, अमोनियम सल्फेट का यूज करते हैं, ठीक है। इसके बाद देखो कुछ ऐसे डिजीजेज हैं जो वेक्टर्स की वजह से होती है या वायरल डिजीजेज हम जिनको कह सकते हैं। तो फर्स्ट है हमारे पास में टुंगरो डिजीज। कौन सी डिजीज है भाई, टुंगरो डिजीज है।
या हम किसको क्या बोलेंगे, राइस टुंगरो, जो किसकी वजह से होती है, राइस टुंगरो की राइस टुंगरो वायरस जो है वो कौन, वो किसके लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, टुंगरो डिजीज के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। और आपको एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो हमेशा वेक्टर से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। वो हमेशा आपको एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन पूछा जाता है भाई वो हमेशा आपको वेक्टर से क्वेश्चन पूछेगा। वेक्टर से क्वेश्चन किस तरीके से पूछेगा कि what is the vector of the tungro disease of rice, के टुंगरो डिजीज जो है राइस की उसका वेक्टर कौन होता है। तो देखिए उसका जो वेक्टर होता है वो होता है green leaf hopper. Green leaf hopper क्या है, नेफोटेटिक्स वेरिसेंस। क्या होगा भाई, नेफोटेटिक्स वेरिसेंस होगा। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब भी आपको राइस के अंदर वायरल डिजीज का जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो उसके वेक्टर से क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि उन वायरल डिजीजेस का वेक्टर कौन कौन से हैं। राइस के अंदर दो या तीन तरीके के अलग अलग वायरल डिजीजेस होती है जिनके जो वेक्टर होते हैं वो भी क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं, ठीक है। पहला तो है हमारे पास में <clears throat> राइस टुंगरो, ठीक है। अब देखो इसमें क्या होता है कि the rice tungro is unique disease which is caused by two viruses. देखो इसमें दो अलग अलग तरीके के वायरसेस होते हैं, एक तो वायरस आरएनए वायरस एंड एक डीएनए वायरस, ठीक है। <clears throat> स्टंटिंग ऑफ प्लांट, येलोइंग और जो ड्राइंग ऑफ प्लांट है वो क्या है, इस डिजीज के इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है, जिसमें क्या होता है कि जब भी वायरल डिजीज जब होगी, भाई देखिए जब भी वायरल डिजीज जब होती है तब उसके अंदर क्या होगा कि जो लीव्स है वो लीव्स कैसे हो जाती है, नीचे की तरफ मुड़ जाती है, ठीक है। लीव्स की लीव्स नीचे की तरफ मुड़ जाती है, प्लांट जो है उसकी ग्रोथ कम हो जाती है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये क्या थे, राइस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डिजीजेज हैं, उनके वेक्टर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डिजीजेज हैं। देन इसके बाद में क्या है, कुछ और अदर जो इंपॉर्टेंट डिजीज देखो कौन कौन सी है, वो है शीथ ब्लाइट, ठीक है। शीथ ब्लाइट जो है ये किसकी वजह से होती है भाई, वो होती है राइजोक्टोनिया सोलेनाई की वजह से होती है, ठीक है। फिर है ग्रेसी स्टंट। ग्रेसी स्टंट भी भाई आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट डिजीज है। ये किसकी वजह से होती है भाई, बीपीएच की वजह से होती है, बीपीएच की वजह से होती है, नीलोपर्वता ल्यूजेंस, ठीक है। नीलोपर्वता ल्यूजेंस की वजह से होने वाली एक डिजीज है। ये भी क्या है, नीलोपर्वता ल्यूजेंस क्या है भाई, brown plant hopper. Nilaparvata lugens क्या है भाई, ब्राउन प्लांट होपर है। और ब्राउन प्लांट होपर भी क्या है, एक तरीके का इंसेक्ट वेक्टर है। ये क्या है, एक तरीके का इंसेक्ट वेक्टर है जो क्या करता है, इस डिजीज को प्लांट के अंदर ट्रांसमिट करता है, जो क्या करता है, इस डिजीज को प्लांट के अंदर ट्रांसमिट करता है, ठीक है। तो आप देखिए कि इंपॉर्टेंट जो है आपके वेक्टर्स भी है। जब भी आपको राइस से वायरल जब डिजीज पूछी जाती है तो उसका वेक्टर का क्वेश्चन आपको जरूर वहां पर पूछा जाएगा, ठीक है। इसके बाद में देखो येलोविंग ड्वार्फ जो डिजीज है ड्यू टू फाइटोप्लाज्मा, ठीक है। राइस के अंदर भी जो फाइटोप्लाज्मा की वजह से जो डिजीज होती है वो कौन सी होती है भाई, येलो ड्वार्फ डिजीज जो है राइस के अंदर वो फाइटोप्लाज्मा की वजह से होती है। देन उडबाटा डिजीज, हालांकि देखो उडबाटा डिजीज से क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी आपको क्या है ये याद रखनी है। एफेलिस ओराइजी, ठीक है, इस ये इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है, एफेलिस ओराइजी है। तो देखिए स्टूडेंट्स, आज की जो हमारी क्लास थी उसके अंदर हमने ऑलमोस्ट राइस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो डिजीजेज हैं उन सभी को क्या कर लिया है, ऑलमोस्ट कवर कर लिया है, ठीक है। यहाँ से जो आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन है, यहाँ से तो बाहर कोई क्वेश्चन नहीं जाने वाला। अगर राइस से कोई क्वेश्चन आएगा तो आपके यहीं से सारे क्वेश्चन जो हैं वो कवर हो जाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। अब जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी उसके अंदर हम पढ़ेंगे व्हीट, ठीक है। व्हीट जो होगी, व्हीट के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट डिजीजेज हैं हम उनको पढ़ेंगे, ठीक है। आज ही क्लास के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट क्लास में व्हीट के साथ में। Thank you students.